जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल CricInformer में। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Abu Dhabi Knight Riders versus Sharjah Warriors के बीच जो मुकाबला होने वाला है Abu Dhabi sorry international league T twenty का। आ, तो हम बात करेंगे बेसिकली उस मैच के Dream11 एनालिसिस की। लेकिन उससे पहले दोस्तों वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, आप लोग का प्यार और समर्थन मिलता रहता है तो काफ़ी अच्छा लगता है। उसके अलावा जो भी नए यूजर्स हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आप लोग को टाइमली नोटिफिकेशंस मिलता रहे। और जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो ये कि आपको हमारा फाइनल अपडेट, जो भी फाइनल टीम होगी, कुछ important G L rotation, most important final pitch report और उसके अलावा जो भी आ, कुछ स्टैट्स एनालिसिस होंगे, सब कुछ आपको मिलेगा हमारे टेलीग्राम चैनल पर। इसलिए आपको हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जाकर जल्दी से जुड़ जाना है। उसके लिए करना क्या है, जो सबसे बेस्ट मेथड है वो यही है कि नीचे जो पिंड कमेंट है यानी फर्स्ट कमेंट, उस पर टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, उसे क्लिक कीजिए और चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। नहीं तो जाइए टेलीग्राम ऐप पे और किसी भी दोस्त साथी यार को मैसेज भेज दीजिए at the rate CricInformer. ये जैसे ही मैसेज भेजेंगे ना, भेजने के बाद ये क्लिकेबल हो जाएगा। क्लिक करिएगा इस मैसेज पे, डायरेक्ट टेलीग्राम चैनल पहुंचेंगे, ज्वाइन का बटन होगा, क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिएगा। नहीं तो आप डिस्क्रिप्शन से भी ज्वाइन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन कहाँ पे दिखाई देगा, टाइटल होता है, उसके नीचे व्यूज, व्यूज के जस्ट नीचे डिस्क्रिप्शन होता है, फर्स्ट लाइन पे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा। नहीं दिखाई दे रहा है डिस्क्रिप्शन तो व्यूज के आगे मोर लिखा होगा, उस पर क्लिक करेंगे, दिख जाएगा। आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं इस मैच की। तो देखिए मैं ये मैच कवर तो नहीं करने वाला था क्योंकि मैंने इनके एक मतलब ज़्यादा मैचेस देखे नहीं है। एक मैच जो मैंने पहले कवर किया था वो देखा था, प्लस जिसमें टॉस करवाने गया था वो वाला मैच देखा था। तो बेसिकली मैंने इनके ज़्यादा मैचेस देखे नहीं है तो मैं कवर नहीं करने वाला था, लेकिन आप लोग का आता है मैसेज कि सर कुछ भी पार्ट हो जाए, तो देखिए मैं बता तो देता हूँ, लेकिन इन्वेस्टमेंट थोड़ा सा इसमें कम रखेंगे तो ज़्यादा अच्छा है। स्टार्ट करते हैं। मैच कहाँ पे होने वाला है, शारजाह क्रिकेट स्टेडियम शारजाह में। और ये पिच जो होती है ना, अगर हम बात करें तो पहले क्या था, यहाँ पे दो नेचर देखने को मिलते थे, या तो पिच एकदम स्लो होती थी या तो एकदम बैटिंग फ्रेंडली होती थी। इस सीजन क्या है, अब यहाँ पे जो पिचेज है ना वो यहाँ पे नहीं तैयार होती, ड्रॉप इन पिचेज आ रही हैं। तो उसका नेचर हर मतलब अभी तक देखेंगे ना तीन टाइप की पिचेज मिल चुकी हैं। एकदम बैटिंग फ्रेंडली भी मिला है, तीन क्या चार मिल चुकी हैं। एकदम बैटिंग फ्रेंडली भी, एक थोड़ा सा बैलेंस टाइप का भी मिला है जिसमें बल्लेबाजों को एक्स्ट्रा एडवांटेज है, एक में टू पेस विकेट था, रन स्कोरिंग ईजी नहीं था, और एक में इतना ज़्यादा स्विंग मिल रहा था कि बैटर्स बल्लेबाजी ही नहीं कर पाए। तो मतलब पाँच मुकाबले हुए हैं, चार टाइप की यहाँ पिच मिल चुकी हैं। तो बता पाना बड़ा मुश्किल है कैसी पिच होगी। तो हम बेसिकली प्लेयर का एनालिसिस पिच वाइज कर लेंगे और जो फाइनल अपडेट आएगा, मतलब जो Pitch Report आएगा, उसके हिसाब से टीम बनाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। और हाँ एक बात ये, अगर यहाँ पे गलती से ना थोड़ा भी बैलेंस टाइप का भी ट्रैक हो जाता है ना तो बल्लेबाज ज़्यादा डोमिनेट करते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ की बाउंड्रीज ना छोटी होती हैं और बल्लेबाज उसका फ़ायदा उठाते हैं। तो सारे ही टाइप के पिच के लिए रेडी रहिएगा, जैसा होगा हम उस हिसाब से एडजस्ट कर लेंगे, ठीक है। लास्ट के पांच टी ट्वेंटी, यहाँ गलती से चार लिख गया है, पांच टी ट्वेंटी देख लेते हैं। तो जो फर्स्ट मैच हुआ था वो यहाँ पे जो आइडियल नेचर होता है जम के रन बनते हैं। जीजी ने एक सौ अंठानवे किया, शारजाह ने एक सौ सड़सठ बीस ओवर में, पेस को दस, स्पिन को चार विकेट। उसके पीछे जाएंगे एम आई ने एक सौ अस्सी पे सात किया, शारजाह एक सौ सॉरी चौहत्तर पे दस ऑल आउट हो गई थी आ, मतलब हाई स्कोर प्रेशर के कारण, पेस को नौ, स्पिन को सात। तो ये दोनों पिच तो अच्छा खेली थी, लेकिन उसके बाद जो पिच हुआ ना, डी सी एक सौ बत्तीस, जी जी एक सौ तैंतीस, इसमें मूवमेंट था, वो अलग बात है स्पिनर्स भी छः विकेट लेके गए और उसमें बेसिकली सेकेंड इनिंग में स्पिनर्स ने थोड़ा विकेट लिया था, लेकिन इस वाले में मूवमेंट था वो भी अच्छा खासा और मेन प्रेशर मूवमेंट ने किया था, ठीक है। तो यहाँ पे मूवमेंट वाली पिच थी। फिर उसके बाद शारजाह ने एक सौ चौहत्तर किया, डी बी एक सौ सड़सठ, ये बैलेंस था, थोड़ा सा बल्लेबाजों को एक्स्ट्रा एडवांटेज, और उसके पीछे उसके आगे वाला विकेट टू पेस था। डी सी ने एक सौ चार किया, शारजाह एक सौ पाँच जरूर बना ले गई, लेकिन पिच में टर्न था और जो चेंज ऑफ पेस कर रहे थे, कटर्स का इस्तेमाल कर रहे थे, उनको यहाँ पे मदद भी मिल रहा था। और इसी मैच में मैं टॉस करवाने गया था, ठीक है। तो ये बात ध्यान दीजिएगा, तो पिच किसी भी टाइप की इसमें से हो सकती है। और हाँ, अगर यूज ट्रैक होगा ना तो यहाँ पे जनरली यूज ट्रैक ना थोड़ा सा स्लो डाउन हो जाता है और स्पिनर्स को चेंज ऑफ पेस वाले गेंदबाजों को ज़्यादा मदद करने लगती है। पांच मुकाबले हुए हैं जिसमें दो मुकाबले बेसिकली चेजिंग वाले टीम ने जीता है, तीन बैटिंग फर्स्ट वाले ने जीता हुआ है। और थोड़ा सा शारजाह का ट्रैक ऐसा होता है कि स्लो डाउन कर जाए, लेकिन थोड़ा बहुत ड्यू फैक्टर के कारण, बहुत ज़्यादा ड्यू फैक्टर यहाँ पे आता नहीं है, लेकिन वो सेकंड में वो सेटल डाउन भी होता है, तो वो उतना स्लो डाउन होने के चांसेस नहीं है। अगर बात करें हेड टू हेड रिकॉर्ड की तो लास्ट सीजन एक एक मुकाबला दोनों टीमों ने खेला था, दोनों ने ही जीत हासिल किया था। थोड़ा सा अगर टीम देखेंगे ना तो बॉलिंग वाइज इन सब वाइज अबू धाबी थोड़ा सा ज़्यादा मजबूत है। बात करते हैं Abu Dhabi Knight Riders team के प्रीव्यू की, तो अभी तक का परफॉर्मेंस बहुत ही शानदार रहा है, चार मुकाबलों में जीत हासिल किया सात मैचें में और करंटली सेकंड रैंक पे है। बात करते हैं इनके प्रोबेबल इलेवन के एक्सपेक्टेड बैटिंग ऑर्डर में, तो ये स्क्रीन पे है लेकिन इनका चेंज होता रहता है। जैसे मार्टिन गप्टिल अभी लास्ट के दो मैचों से ज़्यादा खेले नहीं है, लेकिन मार्टिन गप्टिल को टीम कभी भी ला सकती है। और खासकर मार्टिन गप्टिल क्या, क्या आते हैं, सॉरी मार्टिन गप्टिल नहीं, मार्टिन गप्टिल दूसरे टीम में है तो वो मिस्टेक हो गया था। हाँ, यहाँ पे जो आपको ध्यान देना है कि मैंने बारह प्लेयर्स का नाम दिया हुआ है और इसमें इंपैक्ट प्लेयर होते कौन है, जो क्लार्क और अली खान, ये दोनों बेसिकली इंपैक्ट प्लेयर होते हैं। मतलब फर्स्ट बैटिंग है तो जो क्लार्क रहेंगे, बाद में उनको सब्स्टिट्यूट आउट करके अली खान आ जाएंगे, और फर्स्ट बॉलिंग है तो जो क्लार्क अली खान को सब्स्टिट्यूट आउट करके आ जाएंगे, ठीक है। तो ये बात ध्यान देना है। मोस्ट ऑफ the over की बात करें तो अली खान सॉरी पहले जो ज़्यादा करेंगे सुनील नरेन, डेविड विले, आ, उसके अलावा इमाद वसीम, आंद्रे रसल, ये चार अच्छे खासे ओवर करेंगे। और पांचवें में बेसिकली अली खान है, हालांकि उनके एक आध ओवर कट के आ, कटते भी हैं और भी किसी का कुछ ओवर कटते हैं तो वो जोशुआ लिटिल में चले जाते हैं। जोशुआ लिटिल दो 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 ओवर के आसपास मोस्टली कर रहे हैं, तो ये ध्यान देना है। और उसके अलावा यहाँ पे बॉलिंग में और कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। डेथ की बात करें तो देखिए डेथ इनके तरफ से अगर अली खान खेल जाते हैं, खासकर फर्स्ट बॉलिंग है तो अली खान और विली को करना चाहिए, ठीक है, सॉरी अली खान और रसेल को करना चाहिए, और अली खान अगर नहीं खेल रहे हैं तो विली डेथ में आ जाते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट रहेगा, आ, क्योंकि कभी कभी क्या होता है विकेट इनका जल्दी गिर गया, अली खान अगर playing11 में मेंशन नहीं है ना तो सेकंड बॉलिंग में ये क्या, अगर सेकंड बॉलिंग में अली खान को आना है तो कभी कभी विकेट जल्दी गिर गया तो ये एक मैच में बोपारा को भी ला चुके हैं, तो ये बात ध्यान दीजिएगा। टीम कंपोजिशन स्क्रीन पे है, चलते हैं प्लेयर वाइज एनालिसिस में। सबसे पहले आते हैं जो क्लार्क, बहुत ही तगड़े हिटर, लेकिन टोटली हिट और मिस टाइप वाले बल्लेबाज, और आपको दिखाई भी दे रहा होगा बिग बैश में भी वैसा ही हाल था, फिर इधर भी चार के चारों मुकाबलों में कुछ खास नहीं किया है। लेकिन जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अगर ये पिच बैटिंग फ्रेंडली रही तो आप इन पर रिस्क ले सकते हैं। रह रह के बैटिंग फ्रेंडली ट्रैक्स पे अच्छा नॉक ये खेल जाते हैं। अगर टू पेस ट्रैक हुआ या होता है शुरुआती ओवर्स में मूवमेंट है तो सीधे सीधे छोड़ दीजिएगा, कभी कभार ऐसे पिचेज पे ये चलते हैं। हाँ, बैटिंग फ्रेंडली पे ये आ, मतलब उसमें भी भरोसा नहीं किया जा सकता, लेकिन चलने के चांसेज रहते हैं, ये ध्यान दीजिएगा। फिर आते हैं माइकल पेपर, टेक्निकल बल्लेबाज हैं, एक साइड से एंकर करने के लिए जाने जाते हैं और धीरे धीरे फॉर्म में आए हैं और लगभग सभी मैचों में ठीक ठाक स्कोर किया हुआ है। बीच में दो मैचेज कुछ खास नहीं किया, बहुत बड़े नॉक की उम्मीद शायद आप नहीं कर सकते, लेकिन तीस पैंतीस कंसिस्टेंटली बना सकते हैं और सबसे बड़ी बात कीपिंग भी कर रहे हैं, तो सेफ्टी के लिए ले लीजिए। फॉर्म अच्छा चल रहा है और कीपिंग बैकअप भी रहेगा। अलीशान सर आपको कभी कभार चलेंगे, वो बयासी सैंतीस का नॉक जो खेला ना उसे भूल जाइए, कभी कभार ही चलेंगे, आराम से छोड़ सकते हैं। सैम हेन प्लेयर वाइज अगर हम बात करें टैलेंट और टेक्निक वाइज तो बहुत ही शानदार बल्लेबाज हैं, लेकिन पता नहीं क्या है बड़े लेवल पर उतना कंसिस्टेंसी नहीं दिखा पाते। अभी बिग बैश सुपर फ्लॉप रहे थे, इधर भी दो ही मैचों में चले हैं, बहुत अच्छा नॉक नहीं खेल पाए, लेकिन फिर भी भाई नंबर चार पे आ जा रहे हैं और नंबर चार पे आ जा रहे हैं ना तो सैम हेन एक अच्छे पिक होते हैं, डिसेंट टाइप के ऑप्शन होते हैं। फॉर्म थोड़ा सा गड़बड़ है इसलिए मस्ट have pick नहीं बोलूंगा, लेकिन आप इन पर रिस्क ले सकते हैं क्योंकि टेक्निकल बल्लेबाज हैं और रह रह के ये अच्छा नॉक खेलते हैं, तो एक ठीक ठाक टाइप के ऑप्शन रहेंगे। एल इवांस फॉर्म वाइज इनको नहीं छोड़ना चाहिए, हालांकि इस टीम ने इनको फिनिशर का ही रोल दे दिया है और ऊपर नहीं भेज रही है टीम। एक मैच में क्या हुआ था, इनका जल्दी विकेट गिर गया तो इमाद वसीम भी इनके ऊपर आ गए थे, तो ये सबसे बड़ा रिस्क है। मतलब ये कई बार इस टीम से ना आ, क्या होगा कि कई बार ये बहुत बड़ा स्कोर नहीं कर पाएंगे, मतलब इनकी बैटिंग चौदहवें पंद्रहवें ओवर में आएगी और कई बार फिर बड़ा स्कोर करना इनको मुश्किल होगा। हालांकि फॉर्म बहुत अच्छा है लेकिन रिस्क फैक्टर इनके साथ है, तो वो क्या है कि कई बार उतनी बैटिंग नहीं आएगी और ये तीस पैंतीस ही बना पाएंगे, तो थोड़ा सा उसके कारण एवरेज पिक हो जाते हैं, लेकिन फिर भी बहुत ही ज़बरदस्त फॉर्म में चल रहे थे अभी इससे पहले बिग बैश में, और इनकी टीम ने अगर एक्सपेरिमेंट नहीं किया होता, मतलब इनको बैटिंग ठीक ठाक दिया होता ना, तो यहाँ भी ये अच्छा स्कोर करते, जैसे एक मैच में सिक्सटी सेवन किया था, लेकिन उसके बाद टीम चेंज करने लगी, थोड़ा सा इनको नीचे भेजने लगी और वहाँ पर दिक्कत हो गया। तो वही बैटिंग ऑर्डर का रिस्क नहीं होता तो ये अच्छे पिक हैं, डिसेंट टाइप के ऑप्शन होंगे, बहुत ही टैलेंटेड बल्लेबाज हैं, लेकिन एक रिस्क फैक्टर है वो ये है कि कभी कभी ये बहुत ज़्यादा स्कोर नहीं कर पाएंगे और उसका रीजन वही है कि पंद्रहवें सोलहवें ओवर में बैटिंग आएगा, क्योंकि एक दो मैचों में इमाद वसीम को इनसे ऊपर भेज दिया गया है, तो यही सबसे बड़ा रिस्क फैक्टर है। फिर आते हैं इमाद वसीम, धीरे धीरे फॉर्म में आ रहे हैं और जैसे जैसे मैचेज हो रहे हैं ना विकेट भी थोड़ा स्लो हो रहा है, तो टर्न भी थोड़ा इनको मिलने लगा है और लाइन लेंथ के लिए जाने जाते हैं, प्लस बैटिंग बैकअप भी रहता है। और इसीलिए मैं बोलता हूँ सेफ्टी की आप ले लिया कीजिए, एक या दो विकेट नॉर्मली लेके जाते हैं। और सबसे बड़ी बात उधर हिट और मिस टाइप वाले बल्लेबाज भी ज़्यादा है, तो विकेट मिलने के चांसेज रहेंगे और कुछ बैटिंग से भी रन बना सकते हैं, तो अच्छे पिक होंगे। आंद्रे रसेल बेहतरीन फॉर्म में चल रहे हैं, तगड़े हिटर हैं, इंपैक्ट वाले बल्लेबाज और छियानवे का एवरेज रहा है, दो सौ उनतीस का स्ट्राइक रेट और बॉलिंग में भी विकेट लिया है, कंसिस्टेंटली तीन से चार ओवर कर रहे हैं और सबसे बड़ी बात कि विकेट टेकर हैं, मस्ट have pick रहेंगे, कैप्टनसी के सबसे सेफ ऑप्शन में से एक। फिर आते हैं डेविड विली, स्विंग गेंदबाजी के लिए जाने जाते हैं, थोड़ा बहुत कटर्स का भी इस्तेमाल करते हैं। इस लेवल पे मोस्ट ऑफ the time एक या दो विकेट भी मिल जाता है और कभी कभी बैटिंग बैकअप भी देके जाते हैं। अगर हाईली बैटिंग फ्रेंडली ट्रैक है तभी छोड़ने का रिस्क लीजिएगा, नहीं तो ये अच्छे पिक होंगे। क्यों? क्योंकि शुरुआती ओवर्स में ही कुछ विकेट ले जाते हैं, सामने वाले टीम में भी थोड़ा आउट ऑफ फॉर्म बल्लेबाज ज़्यादा है। अगर आप देखेंगे टॉप ऑर्डर में ना, तो आउट ऑफ फॉर्म बल्लेबाज ज़्यादा है जॉनसन चार्ल्स को छोड़ के, तो विकेट मिलने के इनके चांसेस रहेंगे। ये मोस्ट ऑफ the over शुरुआती ओवर्स में करते हैं, तो एक अच्छे पिक होंगे, डिसेंट ऑप्शन होंगे। सागर कल्याण ज़्यादा खेला नहीं है, आराम से छोड़ सकते हैं, कभी कभी ऊपर बैटिंग करने आ जाते हैं। सुनील नरेन बहुत ही ज़बरदस्त गेंदबाज, इस टाइप के टूर्नामेंट में एक या दो wicket most of the time लेके जाते हैं, इकोनॉमिकल बॉलिंग करते हैं, मिस्ट्री स्पिनर हैं और जनरली विकेट इनको मिलता ही मिलता है। मस्ट have pick रहेंगे, जरूर कवर कीजिएगा। सामने कई बल्लेबाज इनके अगेंस्ट स्ट्रगल करते हैं, मार्टिन गप्टिल तो इनके इनको एकदम खेल ही नहीं पाते हैं। फिर आते हैं जोशुआ लिटिल, इनको मोस्टली दो ओवर के आसपास ही बॉलिंग दिया जा रहा है और आजकल इनका फॉर्म बहुत अच्छा नहीं है, आराम से छोड़ सकते हैं। अली खान ठीक ठाक गेंदबाज हैं, हालांकि बहुत अच्छा गेंदबाजी इन्होंने भी नहीं किया, लेकिन फर्स्ट बॉलिंग आती है तो ये डेथ में करते हैं और डेथ में जब बॉलिंग आती है ना तो इनके पास यॉर्कर अच्छे खासे हैं, थोड़ा स्लोअर वंस का भी प्रयोग कर जाते हैं, तो विकेट मिलने के चांसेज रहते हैं। तो फर्स्ट बॉलिंग में अली खान बहुत ही अच्छे पिक होते हैं। सेकंड बॉलिंग में डेथ तक मुकाबला गया तभी ज़्यादा विकेट मिलता है, नहीं तो बहुत ज़्यादा विकेट नहीं मिल पाता। सेकंड बॉलिंग में थोड़ा सा एवरेज ऑप्शन प्लस रिस्क भी रहता है कि यही इंपैक्ट प्लेयर में आएंगे कि नहीं, नीचे मोस्ट प्रॉब्ली और कोई नहीं खेलेगा। आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं शारजाह वॉरियर्स टीम के प्रीव्यू की। तो अभी तक इनका परफॉर्मेंस कैसा रहा है, ठीक ही ठाक बोलेंगे। तीन मुकाबले जीता है, चार हारे हैं, तो बहुत ख़राब भी नहीं बोलेंगे। और सबसे बड़ी बात ना, सेकंड रैंक और लास्ट रैंक में डिफरेंस जो है बस एक जीत हार का है, मतलब ये अभी भी रेस में है अगले राउंड में पहुंचने के। प्रोबेबल इलेवन की बात करें, एक्सपेक्टेड बैटिंग ऑर्डर में ये स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। यहाँ पे मार्टिन गप्टिल इंपैक्ट प्लेयर में कभी भी आ सकते हैं। मैंने फिलहाल मार्क दयाल जो डेनली का नाम लिया हुआ है, लेकिन मार्क मार्टिन गप्टिल को उन्होंने पिछले मैच में यूज नहीं किया था, लेकिन मार्टिन गप्टिल कभी भी आ सकते हैं इंपैक्ट प्लेयर में, ठीक है, ये बात ध्यान दीजिएगा। और ये बेसिकली जवादुल्लाह को भी इंपैक्ट प्लेयर में लाते हैं, तो जब फर्स्ट बॉलिंग होगा तो जवादुल्लाह नहीं रहेंगे टीम में, बाद में आएंगे, और फर्स्ट बैटिंग होगा तो वो उस हिसाब से आएंगे। ऐसे ही ये हो सकता है उनको ना करके नीलांश केसवानी की जगह मार्क वाट को भी रख सकते हैं। तो इन सब चेंजेज के लिए तैयार रहिएगा। प्रोबेबल ट्वेल्व मैंने दे दिया है, लेकिन यहाँ पे गप्टिल भी खेल सकते हैं, मार्क वाट भी खेल सकते हैं, तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट रहेगा। मोस्ट ऑफ the over की बात करें तो देखिए तिछड़ा ने अच्छे खासे ओवर किए, क्रिस वोक्स ने किए हैं, सैम्स ने किए हैं, मतलब ये तीन जो हैं इनके मेन बॉलर हैं। अगर मार्क वाट खेलते हैं तो उनसे भी तीन चार ओवर की उम्मीद करिएगा। और फिर जवादुल्ला के से ये मोस्टली तीन ओवर के आसपास करा रहे हैं, तो मोस्ट ऑफ the over यही सब कर रहे हैं, लेकिन इनके पास और भी बॉलिंग ऑप्शन है, जैसे जेम्स फुलर हैं वो दो ओवर के आसपास कर सकते हैं, केसवानी का टीम ज़्यादा यूज नहीं करेगा। और यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वाट अगर नहीं खेलते हैं, केसवानी रहते हैं, तो फिर सीन विलियम्स के भी ओवर्स आप देखेंगे, ठीक है। मार्क वाट अगर नहीं खेलते हैं तो मेन बॉलर्स कौन होंगे? बेसिकली तब मेन बॉलर्स होंगे Oakes, James Fuller, sorry James Fuller को अभी साइड लाइन रखते हैं, वो दो ओवर के आसपास कर रहे हैं। ओक्स, सैम्स, तिच्छड़ा, ये तीन कंफर्म है। जवादुल्ला कुछ ओवर करेंगे और उसके अलावा कौन रहेंगे, वो सेन विलियम्स और फुलर और जवादुल्ला, इनमें बेसिकली आठ ओवर डिवाइड होंगे। अगर मार्क वाट खेल जाते हैं तो फिर शायद सेन विलियम्स को ज़्यादा बॉलिंग ना मिले, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फंडा रहेगा। डेथ की बात करें तो डेथ इनके तरफ से ओक्स और सैम्स कर रहे हैं। टीम कंपोजिशन स्क्रीन पे चलते हैं प्लेयर वाइज एनालिसिस में। सबसे पहले आते हैं डिकवेला, जो कि बहुत ही खराब फॉर्म में चल रहे हैं, अभी तक बानवे रन बनाए तेरह के एवरेज से और स्ट्रगल कर रहे हैं। वैसे हैं टैलेंटेड बल्लेबाज और ये कीपिंग बैकअप भी देंगे, तो अगर बैटिंग फ्रेंडली ट्रैक आता है ना तो डिकवेला पर रिस्क ले सकते हैं, भले ही आउट ऑफ फॉर्म है, क्योंकि कीपिंग से अगर दो तीन कैचेज लेके कुछ भी रन बना दिए तो अपना काम कर जाएंगे, तो बैटिंग फ्रेंडली पे ले सकते हैं। बाकी और सब ट्रैक पे ना आप छोड़ सकते हैं, क्योंकि फॉर्म खराब चल रहा है, कॉन्फिडेंस डाउन होगा, कोई भी अच्छी बॉल आएगी तो विकेट फेंक देंगे। जॉनसन चार्ल्स अच्छे हिटर हैं, अच्छे फॉर्म में भी चल रहे हैं, मस्ट have pick हो जाते हैं जिस हिसाब से फॉर्म चल रहा है, लेकिन टू पेस विकेट हुआ या आता है कि बहुत भयंकर मूवमेंट है शुरुआती ओवर्स में तो छोड़ सकते हैं। क्यों? क्योंकि वैसे ट्रैक्स पे ये जनरली चलते नहीं है और इनके पास कीपिंग बैकअप नहीं रहेगा, तो ये ध्यान दीजिएगा। वेन्यू पे बहुत ही अच्छा रिकॉर्ड है, लेकिन उस टाइप के ट्रैक्स पे नहीं चलते हैं और उस टाइप के ट्रैक्स पे आप आराम से इनको छोड़ सकते हैं। फिर आते हैं मार्क दयाल, कुछ खास किया नहीं है, अगर खेलते भी हैं तो आराम से छोड़ सकते हैं। जो डेनली बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कर रहे हैं, आराम से छोड़ सकते हैं, फॉर्म अच्छा नहीं दिखाई दे रहा है, बॉलिंग कर नहीं रहे हैं। टॉम कोलर कैडमोर धीरे धीरे फॉर्म में वापसी के संकेत दिए हैं, लास्ट के दो मैचों में सिक्सटी एट थर्टी नाइन का स्कोर कर दिया और लास्ट सीजन इस टूर्नामेंट में काफ़ी अच्छे फॉर्म में थे, इकतालीस के आसपास एवरेज था, टीम के कैप्टन भी है, मस्ट have pick होंगे जिस हिसाब से हिटिंग कर रहे हैं और बढ़िया फॉर्म में अब आने का संकेत दे चुके हैं, तो अच्छे पिक होंगे। सीन विलियम्स टेक्निकल बल्लेबाज है, हालांकि इस लेवल पर बहुत बड़ा स्कोर नहीं किया है, कई बार इनकी बैटिंग भी ज़्यादा नहीं आती है, लेकिन अगर मार्क वाट नहीं खेलते हैं, बॉलिंग ऑप्शंस कम है ना, तो इनके बॉलिंग करने के चांसेज रहेंगे और उस केस में सीन विलियम्स अच्छे पिक होंगे। मार्क वाट खेल गए तो फिर बहुत अच्छे पिक नहीं होंगे, क्योंकि शायद तब ज़्यादा बॉलिंग ना मिले। पिछले मैच में वाट नहीं खेले थे तो टीम ने इनके बॉलिंग पे भरोसा किया था। मार्क वाट खेलेंगे तो फिर इनके ओवर्स कटने के, मतलब कटने क्या, फिर एक दो ओवर ही करेंगे, फिर उतने अच्छे ऑप्शन नहीं रह जाएंगे, ये ध्यान दीजिएगा। फिर आते हैं लेविस ग्रेगरी, पता नहीं क्यों बॉलिंग में यूज ही नहीं हो रहे हैं ज़्यादा, बैटिंग भी कुछ खास नहीं रहा है, आराम से छोड़ सकते हैं। फिर आते हैं D Sams, wicket taking nature के गेंदबाज हैं, स्लोअर शॉर्ट बॉलों के लिए, शॉर्ट पिच बॉलों के लिए जाने जाते हैं और उसके अलावा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्या कि हिटिंग भी कर सकते हैं, मस्ट have pick रहेंगे, कैप्टनसी के भी ठीक ठाक ऑप्शन होंगे, सात मुकाबलों में ग्यारह विकेट ले चुके हैं। फिर आते हैं जेम्स फुलर, ऑलराउंडर बहुत ही अच्छे हैं, पेस है इनके पास, कटर्स का इस्तेमाल करते हैं, प्लस हिटिंग भी तगड़ा करते हैं, लेकिन टीम ने ज़्यादा यूज नहीं किया, दो मुकाबलों में केवल तीन ओवर दिया है, तो उस हिसाब से उतने अच्छे ऑप्शन नहीं दिखाई दे रहे हैं। क्रिस वोक्स अच्छे गेंदबाज हैं, मूवमेंट हासिल करते हैं, लाइन लेंथ बढ़िया रहता है और इस लेवल पे मोस्टली एक या दो विकेट इनको मिल जाते हैं। और इस सीजन अगर परफॉर्मेंस देखेंगे तो इक्कीस के एवरेज से बयालीस रन भी बनाए, आठ विकेट भी लिए। नॉर्मली एक या दो विकेट मिल जाता है, कुछ रन बना जाते हैं, ठीक ठीक ठाक ऑप्शन रहेंगे। टी ट्वेंटी में बहुत ज़्यादा विकेट टेकिंग नेचर गेंदबाज नहीं है, लेकिन डिसेंट टाइप के ऑप्शन होंगे। अगर मूवमेंट हो गया तो सीधे सीधे बिना सोचे ले लीजिएगा, क्योंकि मूवमेंट के केस में ये बहुत ही तगड़ी गेंदबाजी करते हैं। ओवरऑल ठीक ठाक ऑप्शन होंगे। नीलांश केसवानी टीम ने खिलाया भी तो ज़्यादा यूज नहीं किया, तो मैं उम्मीद करूंगा ज़्यादा शायद बॉलिंग ना करे। वैसे भी यूएई से कुछ खास उतना परफॉर्मेंस रहा नहीं है। महेश तिछड़ा ऐसे टूर्नामेंट्स में जहां पे बल्लेबाजों का लेवल थोड़ा एवरेज रहता है ना, विकेट लेने के चांसेस रहते हैं। रीजन इनके हाथ से लोग पढ़ नहीं पाते कि कौन सी बॉल है, कैरम बॉल है कि नॉर्मल ऑफ ब्रेक है, फिर बल्लेबाज फंस जाते हैं। और इसीलिए इस टाइप के टूर्नामेंट में आप देख सकते हैं सात मुकाबलों में ग्यारह विकेट लेके जा चुके हैं। कैसी भी पिच हो विकेट मिलने के चांसेस यहाँ पे रहते हैं। ओवरऑल एक अच्छे पिक होंगे तिछड़ा। मोहम्मद जवादुल्ला कभी कभार ज़्यादा विकेट मिलता है, एक मैच में तीन विकेट मिल गया था, लेकिन हमेशा ऐसा नहीं होगा, आराम से छोड़ सकते हैं इनको। नीचे मोस्ट प्रॉब्ली और कोई नहीं खेलेगा। हाँ, गप्टिल की बात कर लें, गप्टिल इंपैक्ट प्लेयर में आ चुके हैं शुरुआत में, अभी भी आ सकते हैं। आ, अगर देखेंगे तो चार मुकाबलों में दो में ठीक ठाक नॉक खेला, दो में कुछ खास नहीं किया, लेकिन यहाँ पे चलने के चांसेस थोड़े से कम होंगे। रीजन बता देता हूँ, ये स्ट्रगल कर रहे हैं किसके अगेंस्ट, बहुत भयंकर स्ट्रगल करते हैं नरेन के अगेंस्ट, और नरेन भी मुझे लगता है वो मैचअप जरूर देख रहे होंगे और शायद शुरुआती ओवर्स में ही बॉलिंग करने इनके अगेंस्ट आ जाए, और उस केस में ये स्ट्रगल मतलब कर सकते हैं। हालिया फॉर्म बड़े टूर्नामेंट्स में बहुत अच्छा नहीं रहा है, तो उसका भी एक वो रहेगा, तो इसीलिए मार्टिन गप्टिल भले ही दो इनिंग ठीक ठाक खेला हो, लेकिन उतने अच्छे ऑप्शन नहीं रहेंगे। नीचे चलते हैं, बात कर लेते हैं मैचअप्स की। जॉनसन चार्ल्स की बात करें, नरेन के अगेंस्ट ठीक ही ठाक रिकॉर्ड है, विकेट नहीं दिया है, लेकिन स्ट्राइक रेट बहुत अच्छा नहीं है। दो बार आउट है लेकिन स्ट्राइक रेट अच्छा नहीं है, एवरेज अच्छा है। इमाद वसीम के अगेंस्ट भी टी ट्वेंटी I में दो बार आउट हो चुके हैं। डिकवेला ज़्यादा ध्यान देने वाला मैचअप नहीं है, वसीम ने एक बार आउट किया और परेशान भी करते हैं, बीस बॉलों पर केवल तेरह रन बनाए। मार्टिन गप्टिल का देखिए नरेन वाला मैचअप, पांच बार आउट हैं बीस रन बनाने में, मतलब नरेन के अगेंस्ट बच्चों जैसा खेलते हैं। इमाद वसीम के अगेंस्ट भी रिकॉर्ड थोड़ा सा गड़बड़ है, विली ने भी इनको दो बार आउट किया हुआ है। टॉम कॉलर कैडमोर कोई ध्यान देने वाला उतना मैचअप नहीं है। जो डेनली दो बार इमाद वसीम ने कम स्कोर पे आउट किया है। बासिल हमीद अली खान ने दो बार आउट कर चुके हैं। सेन विलियम्स की बात करते हैं, कुछ लोग सान विलियम्स भी इनको बोलते हैं, दो बार जोशुआ लिटिल ने आउट किया है। लेविस ग्रेगरी ज़्यादा ध्यान देने वाला मैचअप नहीं है, फुलर का भी वही है, क्लार्क का भी वही है। माई एम पेपर ग्रेगरी के अगेंस्ट काफ़ी अच्छा खेलते हैं, फुलर ने एक बार आउट किया है। एल इवांस दो बार फुलर के अगेंस्ट आउट हो चुके हैं। बाकी सबके अगेंस्ट ठीक ठाक मैचअप है। सैम हेन का कोई ध्यान देने वाला नहीं है मैचअप है। रसल का भी कोई इंपॉर्टेंट मैचअप उतना नहीं है। इमाद वसीम का बात करें तो ओक्स ने इनको दो बार आउट किया है। तो दोस्तों ये था इंपॉर्टेंट मैचअप और पूरा प्लेयर वाइज एनालिसिस, जिसके हिसाब से खुद की टीम बनाएंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा।
तो दोस्तों Dream11 team की बात कर लें, स्टार्ट कर देते हैं। विकेट कीपर में चार्ल्स पेपर दोनों अच्छे ऑप्शन है, लेकिन अगर आता है ना कि ज़्यादा मूवमेंट है या फिर टू पेस विकेट है तो चार्ल्स को छोड़ने का रिस्क ले सकते हैं। रीजन मैं बता चुका हूँ, ऐसे ट्रैक्स पे फिर उतना नहीं चलते। बैटिंग सेक्शन में कैटमोर धीरे धीरे फॉर्म में वापसी के संकेत दिए हैं तो उनके साथ मैं जा रहा हूँ। इवांस को मैं लेना चाहता हूँ, लेकिन टीम मैनेजमेंट इतना ज़्यादा नीचे कर दे रहा है इनको ना, इसीलिए मैंने रिस्क नहीं लिया। लेकिन इवांस अच्छे पिक होंगे, ये ध्यान दीजिएगा। सेम सैम हेन भी होंगे जिनको आप ट्राई कर सकते हैं। टेक्निकल बल्लेबाज हैं, फॉर्म थोड़ा गड़बड़ है लेकिन बहुत ही टैलेंटेड है और रह रह के अच्छा नॉक वो खेल सकते हैं। ऑलराउंडर्स में चलते हैं, रसेल, नरेन, सैम्स, विली और इमाद वसीम, ये सब अच्छे ऑप्शन होंगे। सीन विलियम्स अगर देखिएगा बॉलिंग करने के चांसेस ज़्यादा हैं तो अच्छे पिक, नहीं तो छोड़ सकते हैं, ठीक है। बॉलिंग सेक्शन में चलते हैं, यहाँ पे ओक्स अच्छे ऑप्शन होंगे, तिछड़ा मस्ट have pick होंगे, बाकी कोई उतना अच्छा ऑप्शन नहीं दिखाई दे रहा। हाँ, अली खान की फर्स्ट बॉलिंग आती है तो आप रिस्क ले सकते हैं, रिस्क है तब वो अच्छे पिक रहेंगे और कोई उतना अच्छा ऑप्शन नहीं होगा। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें, रसेल को मैंने कैप्टन किया है, सैम्स को वी सी किया है। उसके अलावा आप चाहें तो इमाद वसीम पे जी एल में रिस्क ले सकते हैं। फिलहाल के लिए रसल मेरे कैप्टन है, सैम्स वी सी आप रिवर्स भी कर सकते हैं। तो इसी के साथ ये वीडियो समाप्त होता है। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा खासा हेल्प करेगा विनिंग में। जिन्होंने भी वीडियो को लाइक नहीं किया जल्दी से लाइक कर दे, और जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ऐसे ढेर सारे अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा। नीचे पिन कमेंट में टेलीग्राम चैनल का लिंक है, उससे भी जुड़ जाइएगा। धन्यवाद।